और जो जैद है उनको अपनी दादी की बेइज्जती जो है वो नागवार गुजरी थी और साफ इनकार तुमने कर दिया था कि मैं अब किसी भी सूरत हाल में यहाँ से दुल्हन लेकर नहीं जाऊंगा।
सर आपके पास मैंने वीडियो भेजी है, उस वीडियो में साफ दिख रहा है कि ज़बरदस्ती मुझे चिल्वाया जा रहा है, तलाक दिलवाया जा रहा है। और बस यही बात थी कि लड़की ने यूँ कह दिया था कि मुझे उससे नहीं करनी, मेरा इससे तलाक कराओ, किसी और से शादी कराओ। नहीं, मेरा कोई किसी से कभी अफेयर रहा ही नहीं है। इनफैक्ट मेरा जो फर्स्ट अफेयर था, फर्स्ट रिलेशनशिप था, फर्स्ट सब कुछ था, वो उन्हीं की बेटी से था, ज़ेबा से।
एक निकाह होता है और निकाह में बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं और निकाह के सिर्फ एक घंटे के बाद में तलाक हो जाता है। और जैसे ही तलाक होता है, तलाक होने के बाद तमाम इलाके में, तमाम ज़िले के अंदर सनसनी का माहौल हो जाता है। तमाम अखबारात, चैनल्स सब वहाँ मीडिया मौके पर पहुँचती है, कवर करती है और कवर करने के बाद में इसको खबर को चला दिया जाता है। उस वक्त बहुत सुर्खियां बटोरी थी इस खबर ने और ये खबर थी चार महीने पुरानी। वो चार महीने पहले खबर मैंने भी चलाई थी और उस दौरान मैं लड़की पक्ष के पास पहुंचा था। लड़की पक्ष से हमने पूरी जानकारी ली थी और उस दौरान वहां के सभासद, वहां के कुछ मुखिया लोग मौके पर थे जिन्होंने हमें बताया था कि लड़के पक्ष की पूरी गलती थी। अब मैं आपको बता दूं कि खबर क्या थी और कहां की खबर थी। बुलंदशहर का कस्बा औरंगाबाद लगता है। औरंगाबाद में दिल्ली के जाफराबाद इलाके से बारात पहुंचती है। अच्छा खासा सब कुछ चल रहा था, बाराती खाना खा रहे थे, निकाह हो जाता है। निकाह होने के बाद में लड़के को खाने पर लाने की तैयारी होती है। लड़के के दोस्त, लड़के के रिश्तेदार तमाम जो है खाने पर आने के लिए तैयार थे। उसी दौरान जो लड़के की दादी शादी में पहुंचती हैं, उनसे किसी वहां के घराती ने जो खाना खिलवाने वाले थे कुर्सी से उठने के लिए कह दिया कि ये कुर्सी आप हमें दे दीजिए, ये कुर्सी हम जो दूल्हे हैं और दूल्हे के सा, साथी हैं वहां पर लगाएंगे, कुर्सियां कम पड़ गई हैं। वो शायद उम्र ज़्यादा होने की वजह से या किसी वजह से एक बार सुन नहीं पाए। उनसे फिर दोबारा से कुर्सी वहां से झटक के मांग ली जाती है। कह दिया जाता है कि कुर्सी, ये कुर्सी है, थोड़ा इसे हट जाइए, इस कुर्सी को जो है हम बड़ा वहां जाके दूल्हे के लिए लेकर जा रहे हैं। बस वो चीज़ थोड़ी दादी को नागवार गुजरी, क्योंकि अपनी पचास पचपन साल तक की उम्र में या साठ साल की उम्र में, लगभग साठ साल की उम्र में है ना, पैंसठ हैं, पैंसठ साल की उम्र तक उन्होंने इस तरह की बेइज्जती कभी ना देखी थी अपने साथ, ना कभी सुनी थी।
जी पैसे।
क्योंकि एक अखबार की वो ऑनर भी हैं, संपादक भी हैं, तो जहां वो कभी गई पत्रकारिता के दौरान और वैसे भी समाज के अंदर हमेशा उन्हें इज्जत से ही भी नवाजा गया। वो उन्हें बात नागवार गुजरी और वो इस बात पर रूठ जाती हैं। वो कहती हैं कि अब मैं खाना नहीं खाऊंगी और मैं यहाँ से जा रही हूँ। हालांकि उस दौरान जो दूल्हा है, दूल्हा भी मनाने की कोशिश करता है और भी कई सारे लोग मनाने की कोशिश करते हैं। दादी नाराज हो रही थी।
कहते हैं ना कि जब उम्र 55 की हो जाती है तो दिल बचपन का हो जाता है, मगर दादी की जो उम्र थी वो पैंसठ साल थी। दादी को मनाने की पुरजोर कोशिश चल रही थी, मगर दादी मान नहीं रही थी। दादी कह रही थी कि मुझे वापस जाना है। जो दूल्हे हैं, दूल्हे राजा उस वक्त वहाँ पर थे, ये ये दूल्हे बनकर वहाँ पर पहुँचे थे और ये भी दादी को मनाते हैं। बहुत सारी बात वहाँ पर होती है, कई सारे जो वहाँ पर नेता पहुँचे हुए थे वहाँ बिगाड़ खाता करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि अक्सर लड़की की शादी हो या लड़के की शादी हो, एंटी पार्टी वहाँ ज़रूर मौके पर होती है और वो ये चाहती है कि किसी भी हाल में इनकी जो बात है वो बिगड़ जाए। कभी खाने के ऊपर झगड़ा कर देते हैं लोग, कभी खिलाने के ऊपर झगड़ा कर देते हैं जो खिलाने वाले होते हैं लोग, यानी कि बात बिगाड़ने वाले ज़्यादा होते हैं, बनाने वाले कम होते हैं। चलिए पूरी जानकारी अब मैं उन्हीं से लूँगा जिस वक्त ये दूल्हा बनकर वहाँ पर पहुँचे थे और दूल्हा बनने के बाद में इनका निकाह हो जाता है और निकाह होने के महज एक घंटे के बाद में तलाक हो जाता है। और तलाक के दौरान जब इनको जब ये तलाक दे रहे थे तो इनकी आंसू से आंखों से आंसू टपक रहे थे। उस दौरान जब ये तलाक दे रहे थे, इनकी वीडियो जो बनाई गई वो वीडियो में मैं आपको दिखा सकता हूँ। वो वीडियो मेरे पास में इन्होंने अब दी है क्योंकि दूसरे पक्ष को अब हमने जाना है। इनके ऊपर दबाव बनाया जा रहा था तलाक देने का, फिर इन्होंने कहीं जाकर दबाव में तलाक दिया या कैसे तलाक दिया वो पूरी जानकारी इनसे लेते हैं। आ, सबसे पहले मैं आपका नाम जानना चाहूँगा, क्या नाम?
जी, मेरा नाम ज़ैद खान है।
हाँ, अब बताइए कि जो बारात गई थी कहाँ गई थी और उस बारात में ऐसा क्या हुआ था? बात तो सिर्फ हमें जो बताई गई वो दादी को लेकर बताई गई कि दादी के नीचे से कुर्सी को हटा लिया गया था जिसकी वजह से बात बिगड़ी थी। बात क्या थी?
बात ये थी कि हमारी जो दादी थी उनकी कुर्सी खींची गई, स- जायज़ बात है, उनके किसी रिश्तेदार ने खींची थी।
हम्म, हम्म,
सबने दादी को मना लिया था, ठीक है, निकाह की बारी आ गई थी। अ, तो दुल्हन की माँ मेरे पास आती हैं, कहती हैं कि ज़ैद तुम्हारी दादी ने बाहर लड़ाई कर दी है और हम बेटी को जाने नहीं देंगे।
हम्म। नहीं, निकाह हो चुका था जब तक?
जी, निकाह हो चुका था, खाना भी हम लोग खा चुके थे, बस हम विदाई की तैयारियां कर रहे थे।
हम्म, हम्म,
जी, तो घर के जो बूढ़े बुजुर्ग होते हैं वो बाद में ही खाना खाते हैं, सारी जिम्मेदारियों से निपट कर।
हम्म, हाँ।
तो दादी ने भी वही करा, सारी जिम्मेदारियों से निपटी, सब कुछ हंसी खुशी सबसे मिली, सब कुछ करा, सबका ध्यान रखा। उसके बाद वो खाने के लिए बैठी मेरे बड़े भाई के साथ, जो मेरे कज़न है बड़े, उनके साथ बैठी थी।
हम्म,
तो दोनों की ही कुर्सी को बहुत ज़्यादा गंदे तरीके से खींचा गया वहाँ पे।
हम्म, हम्म,
और फिर वहाँ पे मेरी दादी को लड़की की माँ ने गालियाँ भी दी थोड़ी सी, तो वो इस चीज़ पे और नाराज़ हो गई, लेकिन सबने मनाया, ठीक है सब हो गया।
हम्म।
लड़की की माँ मेरे पास आई, धमकियाँ देने लगी कि हम लड़की नहीं जाने देंगे, तुम लोग ऐसे ही जाओगे, ऐसे वैसे, मतलब बहुत सारी उन्होंने बातें मुझे वल्गर बातें बोली, बहुत अजीब बातें बोली, बेतुकी बातें, जिसको सुन के मैं डर गया, वहाँ पे बेहोश भी हो गया था कि ऐसा नहीं हो सकता, निकाह हो गया है और हम तो तीन साल से आपके साथ रह रहे हैं, आप जानते हो मुझे भी, मेरे फैमिली को भी।
यानी जो आपका रिश्ता हुआ था तीन साल तक रिश्ता चला था?
जी, तीन साल तक रिश्ता चला था हमारा।
हम्म।
और आप भी जानते हैं कि तीन साल के रिश्ते में तो सबकी सब कुछ पता चल ही जाता है।
तो अच्छा एक बात बताओ ज़ैद, आपकी जो बातें हैं वो लड़की से तो होती रहती होंगी, बहुत सारी चैट वगैरह बात, वो चैट आपने मुझे भी दिखाई है।
तो क्या लड़की ने एक बार भी ये नहीं कहा कि भाई ऐसा क्यों कर रहे हो, मुझे तलाक क्यों दिला रहे हो?
नहीं सर, लड़की ने ये एक बार भी ये बात नहीं बोली कि मुझे ज़ैद के साथ जाना है, मेरा निकाह हो गया है। लड़की को ऊपर जाके सबने ये बोल दिया था कि ज़ैद तुझे मार देगा, ये कर देगा। लड़की ने मुझे कॉल भी नहीं करी, इनफैक्ट मुझसे कोई बात ही नहीं करी। उसके मम्मी पापा, उसके भाई बहनें और खुद लड़की, वो 5 मेंबर है घर के मेन जो है, उनमें से कोई भी नहीं आया मेरे पास, कोई नहीं आया।
कोई नहीं आया।
बस उसकी एक चाची आई थी जिन्होंने झूठी अफवाह ये फैला दी थी कि ज़ैद ने ज़ेबा को गाली दी है।
हम्म,
मैंने 3 साल में कभी उनसे चिल्ला के बात नहीं करी और मैं कैसे वहाँ पर गाली दे सकता हूँ।
हम्म।
तो बस यही बात थी कि लड़की ने यूँ कह दिया था कि मुझे उससे नहीं करनी, मेरा इससे तलाक कराओ, किसी और से शादी कराओ।
हमेशा लड़के ही गलत नहीं होते। उस वक्त उस दौरान इनका पक्ष हम लोग ले नहीं पाए थे और मेरे पास लगातार जैद के कॉल मैसेज पहुंच रहे थे कि सर एक बार आके आप जो है पक्ष जान लीजिए, हमें हम खुद जो है शर्मिंदा हैं कि इनके पास हम देर से यहाँ पर पहुंचे हैं। हालांकि जो अपने दिल की गुबार है, अपने दिल का जो वह बातें हैं वो ये अब कह रहे हैं, शायद इससे इनके जो, अ, जो दिल के अंदर गुबार है वो निकल जाए। इनकी जो गलती है वो कहाँ नजर आ रही है, ये आप लोग ही अब बताइएगा कि गलती कहाँ रही। दादी के नीचे से कुर्सी निकाल ली जाती है, वो गलती रही, या फिर ये तलाक दे देते हैं वो गलती रही। तो तलाक देने के लिए ऐसा क्या हो गया था कि आपको तलाक देना पड़ गया?
सर वहाँ पे हमारे साथ हमारे घर की बहनें, बेटियाँ, मेरी काफ़ी सारी अ, मौसी बुआ मतलब खाला वगैरह सब थी मेरी वहाँ पे।
हम्म,
तो वहाँ पर कुछ पॉलिटिशियन थे, ठीक है, कुछ पॉलिटिशियन थे, उनके कुछ रिश्तेदार थे जिन्होंने ना गन्स वगैरह निकाल ली थी हमारे ऊपर और वो ये कह रहे थे कि हमारे घर की औरतों के साथ बहुत वल्गर हरकतें करेंगे, बहुत गलत हरकतें करेंगे।
हम्म, हम्म। ये भी सुना हमने कि दरवाजा लगा दिया था उसका मैरिज होम का।
जी, हमें लॉक कर लिया गया था, मेरे को मारने की धमकी दी जा रही थी, मुझे 50-60 लड़के घेर के बैठे थे, मारने की कोशिश कर रहे थे। तो लेकिन मेरे साथ भी मेरे घर वाले थे जी।
नहीं, हाथापाई तो किसी ने नहीं की थी, ये तो हमने जहां तक पता है।
नहीं, हाथापाई जी, हाथापाई नहीं हो पाई थी। हाथापाई इस वजह से नहीं हो पाई थी क्योंकि वहाँ पे जो था कैमरा चल रहा था।
हम्म,
इनफैक्ट वहाँ के पॉलिटिक्स जो उनके रिश्तेदार पॉलिटिशियन हैं, उन्होंने अपना प्रेशर डाल के वहाँ की जो रिकॉर्डिंग थी, ऑडियो विद ऑडियो रिकॉर्डिंग थी, उन्होंने वो भी डिलीट करवा दी थी।
हम्म, हम्म। अच्छा, वो डिलीट करवा दी।
वो डिलीट करवा दी थी उन्होंने अपने पॉलिटिकल पावर से।
हम्म।
तो अगर
अच्छा, जैसे तीन साल तक रिश्ता रहा, उन तीन सालों के दौरान बहुत सारी बात होती है, कोई सामान वगैरह देना लेना कुछ ऐसा चला था?
हम्म, सर मैं हर महीने मतलब कुछ ना कुछ गिफ्ट्स वगैरह, सूट वगैरह, चॉकलेट्स वगैरह और जो भी एक लड़का कर सकता है वो बेहतर से बेहतर वो मैं करने की कोशिश करता था। मतलब मैंने कभी किसी की हेल्प नहीं ली।
समथिंग कितना खर्चा कर लेते हो?
अ, महीने में सर 20-25 हज़ार रुपये तो हो जाता था।
कर देते थे आप इतना खर्चा तीन साल तक ऐसे करते रहे?
जी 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 बिल्कुल।
तो वो तो कह रहे थे आपने पूरे पैसे भी नहीं दिए उस दौरान जब हम वहां पहुंचे थे तो कुछ पैसे आप दे आए थे, कुछ पैसे नहीं जब तक पहुंचे थे, अब तो पता नहीं आपने दिए नहीं दिए।
नहीं सर, हमने वहाँ पे उनको खाने वगैरह सबके पैसे दिए थे और इनफैक्ट जो हमारा सोना चांदी था वो भी हमने दिया था। लेकिन उनके तरफ से भी आया था सामान जो उन्होंने लाल खत हमारे में आता है जैसा आप जानते होंगे, तो लाल खत के दौरान उन्होंने कुछ 30-40 हज़ार रुपए का कुछ एक अंगूठी सोने चांदी वगैरह, अंगूठियाँ चांदी की 2 थी, एक सोने की एक सोने की अंगूठी थी और कुछ घर के बर्तन वगैरह थे। हमने इनफैक्ट वो भी वापस भेज दिए क्योंकि मेरे घर में कैमरा लग रहा है।
अच्छा ये बताओ, लड़की लड़की के जो माँ है उसकी बात अभी तक आप कर रहे हैं, लड़की के पिता से जब मेरी बात हुई थी उस दौरान भी वो बेहद दुखी थे कि आपके साथ वो निकाह नहीं कर पाए।
जी। जी।
सच्चाई जो है मैं आपको बता रहा हूँ। तो लड़की के पिता मतलब उन्होंने कुछ ऐसा नहीं किया?
सर लड़की के जो पिता थे वो ये कह रहे थे कि लड़की के जो मामा लोग हैं, जो उसके मामा वगैरह, उसकी अ, मदर के जो भाई वगैरह हैं, वो फैसला करेंगे, मेरे मेरे रिश्तेदार मेरा फैसला करेंगे।
हम्म।
बेटी उनकी थी, निकाह उन्होंने कराया था, बेटी के आगे वालिद का नाम जो था वो इंसान ही सामने नहीं था। वो इंसान झूठ ये कह दिया गया था कि उन्हें अटैक आ गया, वो अंदर लेटे हैं और वो गेट पे ताला लगा के खड़े हुए थे। ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा रोने वाली थी कि जो इंसान मतलब जिसे मैं 5 साल से अपने बाप से ज़्यादा इज़्ज़त दे रहा हूँ, जिसे मैं 3 साल से इतना क्लोज़ करके चल रहा हूँ, हर एक चीज़ बात शेयर कर रहा हूँ, अच्छी बुरी हर एक चीज़, उस इंसान ने ये बात बुलवा दी कि मैं लड़के के सामने जाऊँगा, कह दो मर गया, अटैक आ गया, और वो गेट पे खड़े होकर हमारे लोगों को गाली दे रहे हैं कि कोई अंदर ना जाए, ये वो, और मार देंगे, ये कर देंगे।
इस तरह की बात कर रहे थे।
जी।
मगर हमसे तो वो कह रहे थे मुझे बेहद दुख है और जो है इस तरह की बात हुई है और मैं बहुत दुखी हूँ इस चीज़ को लेकर जो है, और अच्छे रिश्तेदार थे, बहुत तारीफ भी कर रहे थे वो।
तो सर देखिए, अच्छों की तारीफ़ बुरा इंसान भी करता है। मैंने कभी, मेरा अल्लाह जानता है और सभी जानते होंगे, मतलब उनकी आज तक भी उनकी कॉलोनी से ही मुझे कितने लड़के लड़कियाँ, लड़की की फ्रेंड वगैरह, उसके कज़न वगैरह, ब्रदर वगैरह मैसेज करते हैं, कहते हैं कि भाई आप लोग बहुत अच्छे थे, आप लोग ऐसे करते थे, ऐसे थाट से आते थे माशाअल्लाह।
एक बात और थोड़ी सी मेरे जहन में आ रही है, जो वहाँ मैंने वहाँ पर सुना था, कुछ वहाँ के उसके कज़िन वगैरह थे, भाई वगैरह थे, उन्होंने बताया था कि आपका जिस लड़की से शादी हुई है इसका पहले से अफेयर चल रहा था आपका और इनका, जो सना है आपकी वाइफ, इनका आपका अफेयर चल रहा था क्या दोनों का पहले से?
जी। जी, मेरी वाइफ। सर मेरा कोई अफेयर नहीं था इनसे। ये तो सडनली क्या हुआ था कि जो मेरी वाइफ है, इनके फादर वहाँ पे मौजूद थे।
हम्म।
जब हमारे साथ ऐसा बुरा हो रहा था तो उस वक्त ये मौजूद थे और इन्होंने एक एक पल, एक एक चीज़ सही गलत का फ़ैसला इन्होंने वहीं करा। और फिर मेरी दादी ने उनसे रिक्वेस्ट करी तो उन्होंने कहा कि देखिए 3 साल में आप किसी को नहीं पहचान पाए तो 6 महीने में किसी और को क्या पहचान पाएंगे, मैं आपसे बचपन से साथ हूँ, फैमिली मेम्बर हूँ, तो एक काम कीजिए, आप हमारे घर में लड़का दे दीजिए, मुझे लड़का पसंद है। मतलब इस तरीके से, क्योंकि उन्होंने देखा था नहीं, मेरा कोई किसी से कभी अफेयर रहा ही नहीं है।
अच्छा, कोई अफेयर नहीं था? हाँ,
इनफैक्ट मेरा जो फर्स्ट अफेयर था, फर्स्ट रिलेशनशिप था, फर्स्ट सब कुछ था, वो उन्हीं की बेटी से था, ज़ेबा से।
हाँ, ज़ेबा से।
जी।
और ये अब सना आपके साथ है, खुश हैं आप सना के साथ?
जी, बहुत खुश हैं, अल्लाह का शुक्र है, बहुत ज़्यादा खुश हैं। और जो मेरे साथ हुआ वो कहते हैं ऊपर वाला जो करता है वो अच्छा ही करता है, कभी किसी के साथ गलत नहीं होने देता, और जो जिसके हक में है वो ज़रूर होता है।
हम्म, हम्म।
तो मेरे साथ जो हुआ मुझे उसका बहुत अच्छा है कि मुझे एक बेहतर से बेहतरीन मिला। मैं गलत नहीं।
फिर भी फिर भी जो हुआ हम ये कहेंगे जो करता है अल्लाह अच्छे के लिए करता है।
मगर जिस तरह से हुआ उसके लिए क्या कहेंगे, क्या अ, कहना चाहेंगे?
मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर आप किसी को अपने घर बुला रहे हैं और किसी को अपने दहलीज़ पर बुला रहे हैं इज़्ज़त करने के वास्ते, तो अल्लाह के वास्ते ऊपर वाले से डरें, उनके साथ ऐसा सलूक ना करें तो बहुत अच्छा है, क्योंकि ये चीज़ अल्लाह को भी गवारी नहीं है कि आप उनके साथ ऐसा अपने घर पे बुला के आप उनको बंदी बना लें, उनके ऊपर बंदूकें रख के उनकी बहन बेटियों के साथ गलत करने का ख्याल भी लाएं। बस मेरा यही।
अच्छा, ये वो लोग तो ये कह रहे थे कि भाई जैद ने मना कर दिया था कि अब मैं इस लड़की को लेकर नहीं जाऊंगा।
सर आपके पास मैंने वीडियो भेजी है, उस वीडियो में साफ दिख रहा है कि ज़बरदस्ती मुझे चिल्वाया जा रहा है, तलाक दिलवाया जा रहा है और काफ़ी सारे बगल में, इनफैक्ट मेरे पीछे जो एक बगल में लड़का
नहीं, ये बात सामने आ रही थी कि जो जैद है वो अपनी दादी से बेइंतहा प्यार करते हैं, ये तो सच्चाई है, इसमें तो कोई झूठ है नहीं।
जी बिल्कुल, बिल्कुल, क्योंकि बचपन से मुझे मेरी दादी ने पाला है।
हाँ।
जी।
और जो जैद है उनको अपनी दादी की बेइज्जती जो है वो नागवार गुजरी थी और साफ इनकार तुमने कर दिया था कि मैं अब किसी भी सूरत हाल में यहाँ से दुल्हन लेकर नहीं जाऊंगा।
सर वहाँ पे आप कैमरा जब देखेंगे ना, लड़ाई जो शुरू हुई है, बाहर एक कैमरा था, अंदर एक कैमरा था, तो उसमें साफ ये जाहिर हो जाएगा कि दादी मेरे पास नहीं आई और मैं दादी के पास नहीं गया।
हम्म।
इनफैक्ट मेरे पास मेरा मोबाइल भी नहीं था, ठीक है, तो दादी का कैसे मेरे पास आ जाएगा, मेरे को कैसे, मुझे तो लड़ाई शुरू होने के बाद ये पता लगा कि दादी की कुर्सी से लड़ाई हुई है, मुझे उस पल भी नहीं पता था।
हम्म। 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 हम्म।
मुझे तो भाई इतना पता था कि लड़ाई झगड़ा बढ़ गया है और लड़की विदा करने को नहीं बोल रहे, बस ये पता था मुझे।
हम्म।
और ये भी मेरे पे लांछन लगाया गया था कि लड़का गालियां दे रहा है, लड़का ये कह रहा है।
हम्म।
आप खुद बताइए, तीन साल में जिस इंसान ने चीख के बात नहीं की वो इतने खास दिन लड़की को गाली दे सकता है?
हाँ, ये भी बात सामने आई थी कि लड़की को गालियां दी हैं आपने, लड़की के बाप को भी गाली दी है, ऐसा सुना गया है।
सर मैंने कभी जिनसे मेरा निकाह हुआ है ना, <laughs> मैं उनको नहीं सामने लाऊंगा, वरना वो आपको बताएंगे कि आज तक मैं उनके आगे कभी सर उठा के उनसे बात तक नहीं करता, तो मैं गाली <laughs> कैसे दे सकता हूँ, जबकि तीन साल साथ रहे हैं तो फिर मैं कैसे गालियाँ दे सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
और लड़के ने ड्रिंक करी है, ये सब वो सब, ये सब ऐसा कुछ भी नहीं था, क्योंकि जाहिल से जाहिल इंसान है, कितना ही पीने खाने वाला है, वो मस्जिद में नहीं घुस सकता, उसे अल्लाह का खौफ है।
हम्म। हम्म। यही दूल्हे बनकर गए थे उस दौरान जिस वक्त यह हादसा हुआ। मैं हादसा ही कहूँगा क्योंकि तीन साल तक जिसे अपने सपनों में ये देखा करते थे, सपने संजोए थे बहुत सारे, बहुत सारे ख्वाब जो है संजो के रखे हुए थे कि मेरी शादी होगी और हम कहीं जाएंगे, घूमने के प्लान भी किए होंगे कहीं ना कहीं, है ना?
जी।
और, अ, बातें कब तक होती थी जैसे बात चलती है आज तक, आ- आजकल लड़की लड़कों की?
चौबीस घंटे में बारह घंटे बात होती थी।
बारह घंटे बात होती रहती थी।
<laughs> जी।
वो मैं ये संदेश देने की कोशिश कर रहा हूँ, अक्सर ऐसा होता है कि लड़की और लड़के का रिश्ता हो गया और रिश्ता होने के बाद बात तुरंत जो है तो कुछ दिन में ही बात शुरू हो जाती है।
ये रिश्ता कहाँ तक मजबूत हो पाया? ये रिश्ता इतना मजबूत क्यों नहीं हो पाया कि वो लड़की खुलकर सामने आ पाती या जो जैद हैं वो खुलकर सामने पहुंच पाते कि हम, मैं किसी सूरत हाल में, चाहे मुझे गोली मार दी जाए, मैं तलाक नहीं दूंगा, या वो लड़की सामने आ जाती कि मैं तलाक को कबूल नहीं करने वाली या तलाक ये मुझे ना दे। लड़की ने ऐसी, मतलब क्या ऐसी कंडीशन हो गई थी कि गन रख दी थी कि क्या कर दिया था?
मेरे ऊपर सर पीछे जो मेरे दो तीन लोग खड़े हैं, कुछ मेरे बगल में भाई है मेरा और और भी बगल में लोग थे। मेरी फुप्पो को, जो मेरी बड़ी फुप्पो थी, उन्हें अटैक आ गया था।
अच्छा।
जी, जब उन्होंने किसी कोने
मगर अटैक आने से पहले फुप्पो ने ये कह दिया था कि किसी भी हाल में तलाक मत देना।
तलाक मत देना बेटा किसी भी हाल में, क्योंकि हमारे यहाँ पे तलाक कभी नहीं हुआ।
हाँ। हम्म।
हम तलाक नहीं देंगे क्योंकि हम बेटी लेने आए थे, हम बेटी ही लेकर जाएंगे।
हम्म। फिर ऐसी क्या नौबत हो गई?
भले ही सर मेरी, देखिए मेरे साथ मेरी बहन बेटियां थी, उनके साथ गलत करने की बात, ऊपर से फिर जिन्होंने मुझे ये बात बोली थी कि बेटा किसी भी सूरत में तलाक मत देना, उन्हें अटैक आ गया, वो चिल्ला रही है वहाँ पे, उन्हें घसीटा जा रहा है बुरी तरीके से। आदमी एक औरत को घसीट रहे हैं, दो तीन खींच के बाहर ले जा रहे हैं बाल पकड़ के। और दूसरी चीज़ ये कि मेरे पीछे गन लगा के बोल रहे हैं कि अगर अब मुंह से तलाक नहीं निकलता है तो ये ट्रिगर दब जाएगा। तो उस वक्त मेरे हाथ पैर सब ठंडे पड़ गए थे।
नहीं, वीडियो में जब मैं वीडियो देख रहा हूँ, वीडियो मैंने देखा है आपका, जिस वक्त आपसे तलाक बुलवाया जा रहा है तो कई बार लोग प्रेशर डाल रहे हैं आपसे, कह, कह रहे हैं, और आपने कई बार कहने के बाद में जो है तलाक दिया था।
जी मुझसे जी मेरे से काफ़ी, मुझे आधा घंटा वहाँ पे टॉर्चर किया गया।
हम्म।
इनफैक्ट मुझे मारा भी जा रहा था, मुझे मारने की पूरी कोशिश थी। वो तो उस ऊपर वाले का करम है कि मेरे पे किसी ने हाथ नहीं लगाया, क्योंकि मेरे भाई भाई थे, मेरे और भी रिश्तेदार थे, स्कूल फ्रेंड्स वगैरह थे, जो कि उन्हें समझाने में लगे पड़े थे कि आप लोग हमें मार लो, हमारे भाई को कुछ मत कहो, क्योंकि वो दूल्हा बन के आया वो मर जाएगा।
हम्म। हम्म।
क्योंकि मैं उस टाइम पे वहाँ पे, मुझे खुद मेरी, आप यकीन नहीं मानेंगे, मेरा खुद वहाँ पे ब्लड प्रेशर डाउन हो गया था और मैं बेहोश, चार बार बेहोश हुआ वहाँ पे। आप रिकॉर्डिंग अगर चाहें तो आप न्यूज़ वाले हैं, आप निकलवा सकते हैं, बाकी उन्होंने वो डिलीट करवा दी हुई। और ऐसे कोई किसी के वहाँ पे जाके ये इलीगल है कि किसी की रिकॉर्डिंग डिलीट करवाए।
जैद का साफ तौर से कहना यह है कि मुझसे तलाक जबरन वहां पर करवाया गया, गन लगा दी गई थी, डरा दिया गया था, पूरी जो लोग इनके साथ गए हुए थे वो सब दहशत ज़दा थे उस दौरान कि ऐसा ना हो कि दूल्हे के साथ में बदतमीज़ी हो जाए, दूल्हे को घसीट न लिया जाए, दूल्हे के साथ कोई मारपीट न कर दी जाए। और मैं वीडियो भी वो आपके सामने ज़रूर लेकर आऊँगा। उस वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि किस तरह से इन्हें जो प्रेशराइज़ किया गया, जिसकी वजह से तलाक दिया। और वो जो चीखों की आवाज़ थी वो किसकी थी उसके अंदर?
वो मेरी बहनों की थी, मेरी फुप्पो की थी, जो कि उनको घसीट के ले जाया जा रहा था बाहर, आदमियों के द्वारा उन्हें बाहर घसीट के ले जाया जा रहा था, तो वो चीखें मार रही थी।
हम्म।
और मेरी एक फुप्पो जो थी उन्हें हार्ट अटैक भी आ गया था वहाँ पे।
हम्म।
वो बिल्कुल मरने से बस ये समझ लीजिए अल्लाह का कोई करम हुआ जो वो बच गई।
तो ये पूरी सच्चाई है। दूसरे पक्ष को आज आप लोगों ने सुना है कि किस तरह की इनके साथ में वहाँ पर वारदात हुई थी, जिसकी वजह से इतना बड़ा कदम उठाना पड़ गया और सनसनी का माहौल वहाँ पर हो गया था। काफ़ी लोगों ने दुख भी जताया था कि जो हुआ वो गलत हुआ। तो ये थी हकीकत, यही थी सच्चाई। एक घंटे में निकाह हुआ और एक घंटे के निकाह के बाद में तलाक की, तलाक जो हुआ जिस वजह से हुआ वो आज हमने आपको सामने लाकर दिखा दिया है। उस दूल्हे को जिस दूल्हे से उस दौरान हमारी बात नहीं हो पाई थी, किसी भी मीडिया कर्मी की उस दौरान बात नहीं हो पाई थी, क्योंकि ये सब रात में हुआ था और जो बारात है वो रात को ही वापस दिल्ली लौट आई थी।